दांतों में किसी भी प्रकार का दर्द हो तो घबराने की जरूरत नहीं है। जी हाँ Gujar dental clinic, Pandhana road, Khandwa.
Madhya Pradesh के खंडवा के मानधाता थाने की मोरटक्का चौकी के अंतर्गत इंदौर इच्छापुर हाईवे पर स्थित मोरटक्का गांव में किरणबाई पति लक्ष्मण दांगी उम्र 60 साल और उनकी बेटी तुलसी उर्फ संतोषी उम्र सैंतीस साल, इन दोनों का मृत शरीर इनके घर में पुलिस की टीम ने बरामद किया है। आपको बता दें, घर में किरणबाई, उसकी बेटी तुलसी और उनके उनकी दादी रहती थी, यानी सास रहती थी, केवल तीन महिलाएं रहती थी। आपको बता दें, जो किरण बाई और तुलसी है, उनका संदिग्ध अवस्था में शरीर मिला है। पॉइजनिंग का केस प्रथम दृष्टया लग रहा है, जहरीला पदार्थ पीने से उनका स्वर्गवास हुआ है, ऐसा प्रथम दृष्टया माना जा रहा है। परंतु आपको बता दें कि घटना को लेकर पुलिस गंभीर है। चौकी प्रभारी मोरटक्का राजेंद्र सईदे मौके पर पहुंचे अपनी टीम के साथ। फॉरेंसिक टीम को मौके पर बुलाया गया है। फिलहाल घर को सील कर दिया गया है। और आपको बता दें, इस संबंध में मानधाता थाना प्रभारी बलजीत सिंह बिसेन ने बताया कि एसडीओपी हर्ष मानधाता राकेश पेंड्रो को इस संबंध में जानकारी दे दी गई है और खंडवा एसपी विवेक सिंह को उन्होंने जानकारी दी है। एसपी विवेक सिंह ने तत्काल इस मामले को गंभीरता से लेकर फॉरेंसिक टीम से मौका मुआयना कराने और इस घटना को गंभीरता से लेने के निर्देश दिए हैं। आपको बता दें कि फिलहाल घर को सील कर फॉरेंसिक टीम का इंतजार किया जा रहा है। और आपको यह भी बता दें कि मामला संदिग्ध दिख रहा है, इसमें या क्या ये कुछ उन्होंने खुद किया है या किसी और ने इस वारदात को अंजाम दिया है, ऐसा जांच के बाद ही पता लग पाएगा। फिलहाल पुलिस का कहना है कि वह मर्ग कायम कर मामले को जांच में लेकर, बयान लेकर, पीएम रिपोर्ट के आधार पर, फॉरेंसिक टीम की रिपोर्ट के आधार पर और जो भी इन्वेस्टिगेशन में सामने आएगा उसके बाद खुलासा कर पाएगी। फिलहाल पुलिस ने घर को सील करके फॉरेंसिक टीम से इस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन कराने की बात कही है और मौके पर आपको बता दें कि पुलिस की टीम मौजूद है। इस घटना की जानकारी मिलते ही क्षेत्रवासियों में हड़कंप मच गया। जगह जगह इस घटना की चर्चा हो रही है। कल होली का पर्व था। चौकी प्रभारी मोरटक्का राजेंद्र सईद ने बताया कि जो माँ बेटी हैं उनका शरीर नीला पड़ा हुआ है और प्रथम दृष्टया ऐसा लगता है कि घटना कल रात की है, लेकिन वह अभी जांच कर रहे हैं। जांच के बाद ही पूरे मामले का खुलासा वह कर पाएंगे, ऐसा उनका कहना है।
दांत आपके चेहरे का मोती है, इनका ख्याल रखिए। अब किसी भी प्रकार की दांतों की समस्या के लिए डॉक्टर दिनेश गुजर है ना, तो टेंशन किस बात की। Gujar dental clinic, Mansingh oil mill के सामने, Pandhana road, Khandwa. Mobile number nine eight two six five six one seven six five और nine one three one eight five nine three double zero.